गुड मॉर्निंग बच्चों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप अपनी जगह पे सही होंगे। कल हम कक्षा पाँच हिंदी का लेसन कर रहे थे, हॉकी का जादूगर। कल हम उसका एक पार्ट कर चुके थे, उसका आगे का पार्ट हम शुरू करने जा रहे हैं, तो ध्यान से सुने। ऑस्ट्रेलिया की राजधानी वियना के एक क्लब में ध्यान सिंह की चार हाथों वाली मूर्ति स्थापित की गई है। अब जैसा कि मूर्ति में यहाँ पर देख पा रहे हैं कि उनके चार हाथ यहाँ पर बनाए गए हैं और चारों हाथों में स्टिक दी गई है। स्टिक मतलब छड़ी दी गई है। कई बार विपक्षी टीमों ने उनकी स्टिक को तोड़कर देखा। क्यों देखा? वो सोच रहे थे कि उसमें चुंबक आदि तो नहीं लगा रखा है, जिसके कारण वे दनादन गोल करते हैं। यानी कि जो ऑस्ट्रेलिया के जो खिलाड़ी थे वो सोचते थे कि उनकी स्टिक में कोई ना कोई कुछ ऐसा चुंबक या कुछ ऐसा लगा रखा है कि जिससे उनकी जो गेंद है वह स्टिक से चिपकी रहती है और वो जहाँ चाहे उसको फिर थ्रो कर सकते हैं। उनको लोग ठीक ही हॉकी का जादूगर कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि हॉकी का खिलाड़ी उनके जैसा पूरे विश्व में कोई नहीं था। सन 1932 ओलंपिक में भारत ने अमेरिका को 24-1 से हराया। कितने अंकों से हराया? 24-1 से। एक जो एक विश्व रिकॉर्ड है। यानी कि जब अमेरिका के अंदर लॉस एंजलिस के अंदर 1932 में ओलंपिक जो गेम हो रहे थे उसके अंदर भारत ने अमेरिका को 24-1 से हराया। यानी कि भारत की तरफ से 24 गोल किए गए और अमेरिका की तरफ से सिर्फ एक ही गोल किया गया। उस मैच में ध्यानचंद ने 8 और उसके छोटे भाई रूप सिंह ने 10 गोल किए। यानी कि दोनों भाइयों ने मिलकर 18 गोल किए। तो ये भी एक विश्व रिकॉर्ड था कि 24-1 से हराना किसी भी टीम को। ओलंपिक दुनिया की सर्वश्रेष्ठ खेल प्रतियोगिता होती है। इसका आयोजन प्रति चार वर्ष के बाद होता है। तो ओलंपिक जो गेमों का आयोजन वह हर चार वर्ष के बाद किया जाता है। जिस प्रकार लीप का वर्ष चार वर्ष बाद आता है, उसी प्रकार जो ओलंपिक गेम है उनका आयोजन भी हर चार वर्ष बाद किया जाता है। सन 1956 में ध्यानचंद को पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया। सन 1972 में म्यूनिख ओलंपिक में विशेष अतिथि के रूप में ध्यानचंद को आमंत्रित किया गया, लेकिन आर्थिक स्थिति सही नहीं होने की वजह से वे सम्मान प्राप्त करने नहीं पहुंच सके थे। भारत सरकार ने ध्यानचंद के सम्मान में डाक टिकट भी जारी किया।
उनके जन्म दिवस 29 अगस्त को प्रतिवर्ष राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में आयोजित किया जाता है। भारत के राष्ट्रीय खेल हॉकी का गौरव ध्यानचंद के परिवार ने भी खूब बढ़ाया है। तो आपको पता है ना हमारा राष्ट्रीय खेल क्या है? क्या है? हॉकी। उनके पुत्र अशोक कुमार ने सन 1975 में विश्व कप में गोल करके भारत को हॉकी में विश्व विजेता बनाया था। तो जो इनके पुत्र थे अशोक कुमार, उन्होंने भी सन 1975 के अंदर विश्व कप में जो गोल करके भारत को हॉकी में विश्व विजेता बनाया था। हॉकी से संन्यास लेने के बाद भी ध्यानचंद को विदेशों से कई अच्छे प्रस्ताव आए, लेकिन उन्होंने धन के लिए देश नहीं छोड़ा। उन्होंने राष्ट्रीय खेल संस्थान पटियाला में ही प्रशिक्षक के रूप में कार्य किया। यानी कि जब उन्होंने रिटायरमेंट ली अपनी कि मैं अब नहीं खेलूँगा हॉकी, उसके बाद विदेशों से भी उनके पास बहुत सारे ऑफर आए कि आप हमारे देश में आए और यहाँ के कोच बन जाए, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। उन्होंने धन के लिए अपने देश को नहीं छोड़ा। उन्होंने क्या किया, राष्ट्रीय खेल संस्थान जो पटियाला के अंदर वो एक ट्रेनर के रूप में यानी कोच के रूप में वहाँ पर उन्होंने कार्य करना शुरू कर दिया। तीन दिसंबर उन्नीस सौ उनासी को दिल्ली के एक अस्पताल के अंदर हॉकी के इस जादूगर का निधन हुआ था। मेजर ध्यानचंद ने झांसी के हीरो ग्राउंड पर हॉकी खेलना शुरू किया था। उनका अंतिम संस्कार भी इसी हीरो ग्राउंड पर हुआ था। तो हमने उन्नीस सौ उनासी के अंदर, तीन दिसंबर उन्नीस सौ उनासी के अंदर हॉकी के जादूगर को खो दिया था, इनके उनका निधन हो गया था। और उन्होंने जो पहला अपना गेम था वो कहाँ पर शुरू किया था? झांसी के हीरो ग्राउंड पर, और वहीं पर उनका अंतिम संस्कार भी किया। तो इस प्रकार हम देखते हैं जो हमारा हॉकी का जादूगर पाठ है वह समाप्त हो जाता है और बहुत ही अच्छे तरीके से यह बताया गया है मेजर ध्यानचंद के बारे में कि वो किस प्रकार हॉकी के अंदर अपने जादू से गेम खेलते थे। जादू से का मतलब है कि वह बहुत ही अच्छा गेम खेलते थे। उन्होंने, उनके अंदर ऐसी प्रतिभा थी कि पूरे विश्व में उनके जैसा कोई खिलाड़ी नहीं था। तो बच्चों, आपने इस पाठ को अच्छे से सुना, इसके लिए धन्यवाद। आपने जो अभी इसमें से प्रश्न उत्तर छांटने हैं और उनको लिखना है। अभ्यास के जो प्रश्न उत्तर है वो हम अगले टॉपिक के जो अगला पार्ट बनाएँगे उसके अंदर हम आपको सभी बता देंगे। तो अगले वीडियो के लिए हम जल्द मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।